आप देख रहे हैं एसी आई नियूज रस्टाचार और जुर्म के खिलाफ हर पल आपके साथ पुरा एक एतिहासिक राज्यत था जो महाभारत के समय से एक एतिहासिक राज्यत था हमने 1949 में हिंदुस्तान की संग मर्च किया मेरे खुद की ग्रानमदर कंचन प्रबादेवी मेरे पिताजी के नाम में उन्होंने इंस्टूमेंट अफ एक्सेशन को साइन किया और त्रुपुरा हिंदुस्तान का एक अटूट अंग बना जब हमने इंस्टूमेंट अफ एक्सेशन को साइन किया था तो भरत के सरकार ने हमें संव्यधाने गैरेंटीज दी थी कि आपका भाशा आपका जमीन हाँ आपका संव्यधा आपका कल्चर आपका आइडेंटिटी आपका अस्तित्व को हम बचाकर सुरक्षित रखेंगे आप हिंदुस्तान का एक अंग बन जाईए इस पाकिस्तान या आज का बंगलादेश म मत जाईए या स्वाधी मत रहिए हम हिंदुस्तान का सरकार आपको सुरक्षित रखेंगे जितना भी हम लोग का बुकुंग बारा है आपको सुरक्षित रखेंगे ये आश्वाशन हमें दिया गया था 1949 के राइटिंग में है हिंदुस्तान के Constitution में है आज भी प्रमान है को फॉराइस जज्ञ नहीं मिलेगा आएस ऑफिसर के एग्जैम में हमें जब एक्जैमिनल लिखना पढ़ता है तो हमें बंगला में लिखना पढ़ता है कि अ आदेख लिए हमारे हैतिहास में आज तक कोई भी नहीं मिला है सिर्फ दस्ष्थ्थ देव मिला था सिर्फ इकान्जमे साल के अमर में और 88 के अमर में उनको मुख्य मंत्री बनाया गया आज प्रसाशन हमारे संग नहीं है आज विवश्था हमारे साथ नहीं है आज पूरा का पूरा सिस्टम हमारे साथ नहीं है हम एडिसी काउंट्सिल में हां इस भार इलेक्षिन में जीत के आया है तिप्रा मोता जीत के आया है और जब हमने चैलेंज किया हमारे पास भी पैसा नहीं था लेकिन हमने बीडीबी को चैलेंज किया कम्यूनिस पार्टी को चैलेंज किया कॉंग्रेस पार्टी को चैलेंज किया और एक वीजनल छोटा सा पार्टी अंचुलिक पार्टी जीत के आया वह आपका प्यार के लिए हैं हम लोग लेकिन आज आप देखेंगे अनी ने इसके बहुत अच्छे तरीकी से बताया है कि तुर्पुआ का बजट है बाइस हजार करोर हमको मिलता है कुछ नहीं मंत्री आता है अगर तला में बोलता है कि हमें ये मिल रहा है वो मिल रहा है कागस में मिलता है लेकिन असल में हमको क्या मिलता है कुछ नहीं आपने एक घूमी पुत्र को अपने ही राज्य में आपने हमें परसिक्यूट किया हमें टार्गेट किया आज संजे सिंग जी पूरा नौटीस में आप जाकर एक सवाल पूछिए और पूरा नौटीस आपको एक ली जवाब देगा हम दूसरा स्वाल नहीं बनना चाहते हैं पूरा नौटीस ये बोलता ये सच बात है कि आप पञजाब जाएंगे तो आप पञजाब का कल्चर देखना चाहेंगे जब मैं महराष्टिर जाता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं मराठा या महराष्टिर देखो जब मैं बंगाल जाता हूँ तो मैं रबंदेनाट टेगॉर इश्य चंदर विदिया सागर जगजी चंदर बोस के बारे सुनू पढ़ूँ जब मैं हिमाचल जाता हूँ तो मैं हिमाचल का इतिहास देखना चाहता हूँ लेकिन आप तुर्पर आएंगे तो आपको नहीं लगेगा कि आप हिंदुस्तान में आपको लगेगा कि आप बंगलादेश के एक एक स्टेंशन में हम एक बॉर्डर स्टेट हैं हमारा एक पीड़ा है कि आपने हमें हमारे ही राज्य में वंचित किया है सब्तर साल से हमारे अंदर एक दुख है और ये जो टीप्रा लैंड ग्रेटर टीप्रा लैंड का जो मूवमेंट है ये पॉलिटिक से नहीं होगा ये हमारा सर्वाइवल के लिए है क्योंकि दो हजार चप्पिस में फिर से डी लिमिटेशन होगा और जब दी लिमिटेशन होगा उसके बाद फिर से असेमली में सीट्स बढ़ेंगे उसके बाद हमें कोई नहीं पूछने वाला हमारा संख्या कम है हमारा पास संख्या कम है तो आप क्योंकि हमारा संख्या कम है आप हमें खारिश कर रहे हैं यह हमारे संगतिया चार है citizenship amendment bill जब पास हुआ हम ने मैंने Supreme Court में क्येस फायल के आज भी Supreme Court में क्येस चल रहा है आपने आपने नागलान को छोड़ादिया अरुनाचल को छोड़ादिया आपने मनिपूर को छोड़åदिया सिक्किम को छोड़ दिया जिनका सीमा बंगलादेश के साथ नहीं है लेकिन आपने आसाम नेधाले और तुरुपुरा जिसका बांडरी बंगलादेश के साथ है आपने उनको नहीं छोड़ा क्योंकि आपको वोट बैंक्स की राजनीती करनी थी क्योंकि आपको पक्षिम मंगल जीटना था तो आपने तुरुपुरा को बली कर दिया सिरिजिंशिप अमेंडमेन आक के बार जवाब पक्षिम मंगल में मिला कुछ नहीं मिला अगर देश का प्राइम मिनिस्टर गुरु ले रहे हैं तो ये कोई जाना डिमांड नहीं है कि आप भी हमारा CAA का जो डिल पास हुआ है जिसमें आपने हमारे तीन राज्यों को रखा है आप उनको भी खारिज कीजिए क्योंकि ये जो हो रहा है हमारे साथ अन्याए है आज हमें बहुत अच्छा लगता है कि जब हम किसान का अंदोलन को देखकर हम देखते हैं कि हाँ देश का सरकार भी समझ चुका है कि आज अगर आपने किसान का बात नहीं माना तो आप शायद शिकस्थ होंगे पंजाब और यूपी में एक समय ऐसा था जब छात्र का मूडमेंट था आसाम स्टूडेंस मूडमेंट आसू मूडमेंट देश का प्राइम मिनिस्टर राजीव गांदी था चार सो चौदा सीट था एंपी में लोग सभा में लेकिन उनको आसाम अकॉर्ट साइन करना पड़ा क्यूंकि एकता था थ हो सकते हैं लेकिन दो हजार तेइस में अगर हमारा दिमांड गर्मेंट ऑफ इंडिया ने नहीं दिया तो यह जो भुकुंबारा पार्टी जैं यह जो मौथा और आई पीएफ्टी एक पार्टी होकर एक पार्टी होकर आपको एक ठांसा चेंगे कि नहीं सुनानी पर रहा है पार्लिमेंट वहां में हैं ठांसा चेंगे कि नहीं ठांसा होकर नेशनल पार्टी को हम लोग एक आवाज में एक मंच से हम लोग जवाब देंगे हमारा दिमांड पूरा करो अगर नहीं किया तो अकेला लेरेंगे जीतेगा तो हारेगा तो वान लाश्ट फाइट करेंगे आई यू रेडी संजेजी आप यहां में आये आपने हमारा कट छोटा है हम लोग पीपरासा नौर्टी सी लोग थोड़ा कट छोटा है मेरा नाथ फोड़ा होगे कि यूपी से पेरे माह है वरना हम लोग भी पूपिंग बारा ह सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ